chattisgarh के मुखिया विष्णुदेव साय मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार जगदलपुर पहुंचे। सीएम साय जगदलपुर के धर्मपुरा के पीएमटी मैदान में संभाग स्तरीय कार्यकर्ता सम्मान समारोह में शामिल हुए। इस दौरान मंच पर प्रदेश अध्यक्ष ओम माथुर, प्रदेश प्रभारी किरण देव, दोनों डिप्टी सीएम और मंत्री केदार कश्यप भी मौजूद रहे। सीएम ने सभा को संबोधित करते हुए भारत माता, छत्तीसगढ़ महतारी और दंतेश्वरी माई के जयकारे लगाते हुए संबोधन करना शुरू किया। सीएम साय ने छत्तीसगढ़ी में सभा को संबोधित करते हुए कहा, सीएम ने कहा कि हम सबको मालूम है कि बस्तर क्षेत्र में हमारे नेता और कार्यकर्ता कैसे काम करते हैं। खतरे में रहकर सिर में कफन बांधकर बीजेपी के लिए ये काम करते हैं। साथ ही चुनाव के दौरान और चुनाव के पहले भी हमारे कई कार्यकर्ता नक्सलवाद का शिकार भी हुए हैं। ऐसे सभी लोगों को आज मैं नमन करता हूं, उनका बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा।
बस्तर के वो एक कार्यकर्ता आपके प्रणाम और अभिनंदन ज्यादा आऊ करत हो, ये पाए के आप प्रत्येक चुनौती में काम करत, बड़े बड़े मामला मुकदमा आप झेले हो। हमार कार्यकर्ता मन अपन बलिदानी दे है तो ये बस्तर के खुशहाली और तरक्की के लिए, और ये पाए के बस्तर के जम्मो कार्यकर्ता मन ला मैं प्रणाम करत हूं, अभिनंदन करत हूं। बहुत चुनौतीपूर्ण ये समय में आप काम करते हो, अतेक झन कार्यकर्ता मन बलिदानी दे तो केवल ये पाए के कि हमार बस्तर खुशहाल हो, हमार बस्तर के विकास हो, ये पाए के आप मामला मुकदमा झेले हो, बलिदानी दे हो। ऐसे बलिदानी कार्यकर्ता मन ला मैं प्रणाम और अभिनंदन करत हूं। ये जो जीत हो है बारह में से आठ विधानसभा, कांग्रेसी मन का है बस्तर में का हो ही, बस्तर कैसे जीती हो, chattisgarh में सरकार कैसे बनी बस्तर के बिना। और मैं आप ला कहत हो कि बस्तर के कार्यकर्ता मन कांग्रेस ला कैसे जवाब दिए है, कतका ताकत मोर बस्तर के कार्यकर्ता है। कांग्रेस के नेता मन सुन लो, मोर एक मंडल अध्यक्ष के कतका ताकत है, जेन कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद ला हराए के ताकत रखते, ये मोर पार्टी के कार्यकर्ता है।
हमन सब ला मालूम है कि बस्तर क्षेत्र में हमार नेता मन, हमार कार्यकर्ता मन कैसे काम करते हैं। खतरा में रह के, सिर में कफन बांध के भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करते हैं।
और ये चुनाव के दौरान ही, चुनाव के पहले भी हमार कई ठन पार्टी के अच्छे अच्छे नेता मन के, कार्यकर्ता मन के नक्सलवाद के मन शिकार हुई है। ऐसे सबला मैं आज के अवसर में नमन करत हूं। उमन के बलिदान व्यर्थ नहीं जाए। और आज आप मन के बहुत बहुत स्वागत है। बस्तर में बारह में से आठ सीट आप मन जीता के दे हो। एक ले हमार नेता से लेकर बूथ तक एक एक कार्यकर्ता बहुत बहुत धन्यवाद और बधाई के पात्र है। हमन आज हमर नेता ओम माथुर जी ला सुनबो। ये पहली बार chattisgarh में भारतीय जनता पार्टी आदिवासी मुख्यमंत्री बनाए है और आज एक आदिवासी मुख्यमंत्री के नाते ये बस्तर में पहली बार आप मन के बीच में आगमन होई से। हमर नेता मन बतात रही आज हमर सरकार ला बने हुए 24-25 दिन होए है, लेकिन ये 24-25 दिन में हमन कई ठन बड़े बड़े काम ला संपन्न करे हन, जो मोदी की गारंटी में हमार पार्टी chattisgarh के पौने तीन तीन करोड़ जनता से जो वादा करे है वाला पूरा करे हन। सरकार शपथ लेहे के दूसरे ही दिन 18 लाख गरीब मन के पक्का के मकान प्रधानमंत्री आवास में बनाए के निर्णय ले हन। कांग्रेस के सरकार में पांच साल में एक ठन प्रधानमंत्री आवास के काम नहीं होई, समर गरीब मन के हक छीनेगी, गरीब मन आवास से वंचित होइन। और हमार पार्टी के वादा रही कि सरकार और जो मुख्यमंत्री हो ही वो पहला काम करी 18 लाख गरीब मन के पक्का के मकान स्वीकृत करे के। और तेरह दिसंबर के सरकार शपथ लईस और चौदह दिसंबर के कैबिनेट में ही हमन 18 लाख प्रधानमंत्री आवास के स्वीकृति करे के निर्णय ले ले हन। अब हमारे chattisgarh में पांच साल जो वंचित रहे ऐसे सबके 18 लाख आदमी मन के मकान बने। पंद्रह साल के हमारे सरकार में दो साल के किसान मन के धान के बोनस नहीं दे पाए रहे। कांग्रेस के सरकार अपन जन घोषणा पत्र में ओला देहे के वादा करे रही, लेकिन पांच साल में ओहर नहीं दईस।
लेकिन आप मोला बताते हुए मोला गौरव लगत है कि 25 दिसंबर जो हमारे छत्तीसगढ़ के निर्माता भारत रत्न श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी के जयंती है, जो उनला पूरा देश सुशासन दिवस के रूप में मनाथे, वो दिन पूरे प्रदेश में जगह जगह कार्यक्रम करके 12 लाख से ज्यादा किसान मन के खाता में सैंतीस सौ सोलह करोड़ रुपया से ज्यादा बोनस के राशि मन के खाता में ट्रांसफर करे हन। ये काम भारतीय जनता पार्टी ही कर सकत है। आज छत्तीसगढ़ में हमार युवा मन के जीवन के साथ खिलवाड़ हो रही से, पीएससी में भारी घोटाला हो रही से, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री भी कहे रहे कि हमारी सरकार आएगी तो इसकी जांच कराएंगे। और आप मोला बताते हुए मोला गौरव होते कि हमन अभी ये पीएससी के घोटाला के जांच पर सीबीआई ला सौंपे हन। ये पीएससी में जो भी घोटाला करी नहीं कोई नहीं बची, सबके ऊपर कार्रवाई होही। और मोदी की गारंटी में जो जो वादा करे हन वो सबला आने वाला पांच साल में हमला पूरा करना है।